हलो इवरीवन विल्कम टु सालरज मिश्राज यूट्यूब चैनल में यूट्यूब चैनल पर आप सभी का बहुत-बहुत सागत है राश्ट्रिय मिलिटरी स्कूल से टीचर रिक्रूट में नोटिफिकेशन है इसमें सालरी दी हुई है मेंशन की हुई एड़र्टीजमेंट यहां पर टेट यह सीटट की रिपार्मेंट नहीं बताई गया है तो इंट्रेस्टेट जो भी कैंडिडेट्स रहेंगे उन्हें वाक इन इंटर्व्यू के लिए जाना रहेगा दिये गई वेज़ पर मिन्स इस्कूल वेन्यू पर जाना ओगा वाक इन इंटर्व्यू के के लिए तो सबसे पहले आगे बढ़ते हैं अद्वर्टीजमेंट के लिए सब्जेक्स क्या क्या है और कॉंसी रेट पे वाक इन है और कहां से नोटिफिकेशन आई हुई है वाक इन इंटर्व्यू फॉर्ट पोस्ट फीचर्स ऑन कॉंट्रैक्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट् इसको जाना है वाक इन इंटर्व्यू बायो डेटा डूली एफिक्स्ट वित रीसेंट पासपोर्ट साइस फोटो एंड अदर टेस्टिमोनियल्स फॉर इंटर्व्यू क्या क्या पोस्ट है मास्टर गेजिटेड बायोलोजी फिर मैच्स के लिए टीचर और इसके बाद इ अधिक मास्टर में थास्टर गेंट लिए और मास्टर गेजिटेड है बायोलोजी मैच्स इंगलिष के लिए और hahaha यहां पर टेट वगर कुछ भी मेंशन नहीं किया गया है तो टेट की रिक्वार्मेंट नहीं है कि अद्म अच póli अबेशन पॉराफिक युझा की र nu नोटिफिकेशन कहाँ से आप कहाँ पर देख सकते हैं यह notification आपकी जारी की गई है उपर में cut हो रही है जो advertisement है उसमें नाम cut हो रहा है पर आप देख सकेंगे राश्ट्रिय military school चेल हच पी तो हिमाचल प्रदेश में और residential English medium public school under ministry of defense and affiliated to cbs इसके official website राश्ट्रिय military schools के कई अलग अलग जगह पे है एक तो है अजमेर में बैंगलोर में बेलगाउं में चेल में और rms ढोलपूर में तो यह जगह से आई हूँ यह notification यहां पर आपको news section में दिख जाएगी न्यूज में आपको दिखने वाली है कि एक बर आप इसको refresh कर लें official website को तो आपको news section में दिख जाएगी चेल advertisement यह देखें यहां पर टेजी से स्क्रॉल हो रही है click here for rms चेल on contractual basis इस तो contractual basis पर है बाकी की details आप advertisement डाउनलोड करके news section में जब आप refresh करेंगे तो new आपको नजर आएगी तो यह पूरी advertisement है इसमें application form नहीं है बायोडेट आपको खुद लेके जाना है अपने साथ hp चैल आप देखने location आपके लिए suitable है तो आप से walk-in interview कोई पहले से application नहीं डालनी email भी नहीं करनी directly walk-in interview के लिए जाना है